Hello everyone, welcome to our YouTube channel and this is Naveen Rana. दोस्तों, इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं गणित के सवालों को Solve कैसे करें। बिल्कुल दोस्तों, maths के क्वेश्चन को Solve करने के तरीके में इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। आप सभी उत्तराखंड डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम की जो आप लोग तैयारी कर रहे हैं, आप सभी के बहुत सारे मैसेज और कमेंट को देखते हुए मैं ये टॉपिक पे वीडियो आप सभी के सामने लेके आया हूँ। इसके अलावा जिस भी एग्जाम में मैथ पूछी जाती है उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। शुरू करते हैं। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, पहला है बाय मेथड। बाय मेथड यानी कि maths के क्वेश्चन को Solve करने का जो ट्रेडिशनल मेथड होता है जिसमें हम एक्स मानकर क्वेश्चन को Solve करते हैं, तो वो है बाय मेथड। तो इसके लिए जो है डीएलएड मैथ का कंप्लीट सिलेबस के लिए मैं एक जो है सीरीज शुरू करने वाला हूँ जिसमें डीएलएड मैथ का पूरे सिलेबस को हम कवर करेंगे। तो वहाँ पे हम इस मेथड को अच्छे से समझेंगे। अभी मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ बाय ऑप्शन से किस तरीके से हम maths के क्वेश्चन को Solve कर सकते हैं और ट्रिक का यूज करके कैसे हम क्वेश्चन का आंसर निकालेंगे और एक्सपेरिमेंट और प्रैक्टिकल करके जो हम क्वेश्चन के आंसर को आसानी से Solve कर सकते हैं और कॉमन सेंस का यूज करके। बिल्कुल दोस्तों, कॉमन सेंस का यूज भी हम maths के क्वेश्चन को Solve करने में कर सकते हैं। तो चलिए देख देख लेते हैं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को देखिए, इस क्वेश्चन को पहले आप खुद से Solve करने की कोशिश करें, उसके बाद जो है मैं इस क्वेश्चन को सॉल्यूशन आपको बाय एक्सपेरिमेंट बेस पे बताने वाला हूं। तो चलिए जान लेते हैं इस क्वेश्चन में क्या है। प्रारंभिक 20 विषम संख्याओं का औसत क्या होगा, यानी कि फर्स्ट 20 ऑड नंबर का एवरेज हमें यहाँ पे पूछा है। तो आप सभी जानते हैं विषम संख्याएं कौन कौन सी होती है। प्रारंभिक से चलेंगे तो वन थ्री फाइव सेवन नाइन, ये सारी क्या हैं, विषम संख्याएं हैं, है ना। एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह, ठीक है, जो दो से पूरी तरह विभाजित नहीं होती है, ये विषम संख्याएं होती है। तो क्या पूछा है, प्रारंभिक बीस विषम संख्याओं का औसत, यानी कि पहली जो है बीस विषम संख्याएं, अभी यहाँ पे कितनी है, एक दो तीन चार पाँच, अभी तो पाँच ही विषम संख्याएं हुई है ना। तो ये बोल रहा है बीस विषम संख्याएं जब होगी उनका औसत हमें बताना है। तो ठीक है, तो एक्सपेरिमेंट हमने यहाँ पे क्या किया है, तो मैंने क्या किया, पहले की दो संख्याएं ली, पहले की दो विषम संख्याएं एक और तीन है, इनका औसत निकाल के देखते हैं। तो एक और तीन का औसत कैसे निकालते हैं, इन दोनों को जोड़ देते हैं और जितनी ये संख्याएं हैं एक दो उससे डिवाइड कर लेते हैं। ठीक है, ये आप आप सभी को पता होगा औसत निकालना। तो इसको Solve करते हैं, तीन और एक कितना हो गया, चार बटे दो, यानी कि कितना आ गया दो। मतलब यहाँ पे क्या है, पहली दो विषम संख्याओं का औसत क्या है, दो आया है। क्लियर है। अब हमने क्या किया, पहली तीन संख्याएं ले लेते हैं, तो एक तीन पाँच, ठीक है, इनका औसत निकाल के देखेंगे तो क्या करेंगे, इन सभी को जोड़ देंगे, एक प्लस तीन प्लस पाँच, ठीक है, सबको जोड़ देते हैं और जितने ये नंबर कितने, एक दो तीन, उतने से डिवाइड कर लेते हैं तीन, ये औसत निकालते हैं। तो जोड़ देते हैं, पाँच और तीन कितने, आठ और एक नौ, यानी कि नौ बटे तीन आ गया, यानी कि कितना आया तीन। अब यहाँ से आपको क्या समझ आया, देखो जब दो विषम संख्याओं का औसत कितना आया दो, तीन विषम संख्याओं का, पहली तीन विषम संख्याओं का औसत कितना आया तीन, चार विषम संख्याओं को देखते हैं क्या है, तो एक, तीन, पाँच और सात, पहली चार विषम संख्याएं लेते हैं इस बार, ठीक है। तो इन सबको जोड़ देते हैं, तो सात और पाँच बारह और तीन अठारह, और नहीं बारह और तीन पंद्रह और एक सोलह, यानी कि सोलह बटे में कितना आएगा, एक दो तीन, जितने ये नंबर है चार, तो सोलह बटे चार करेंगे तो चार हमारा आंसर आएगा। यानी कि जब हमने पहली दो विषम संख्याओं का औसत निकाला तो दो आया, पहली तीन विषम संख्याओं का औसत निकाला तो तीन आया, पहली चार विषम संख्याओं का औसत निकाला तो चार आया। तो मुझे बताओ पहली बीस विषम संख्याओं का औसत क्या होगा, बीस ही होगा। पहली पचास संख्याओं, पहली पचास विषम संख्याओं का औसत क्या होगा, पचास होगा। पहली सौ विषम संख्याओं का औसत क्या होगा, सौ होगा। डन हो गया आपको। तो ये हमने एक एक्सपेरिमेंट बेस पे है Solve करके इसका आंसर निकाला है। तो अब आपको यहाँ से क्लैरिटी हो गई होगी कि किसी भी विषम संख्याओं का अगर हम एवरेज निकालें, औसत निकालें, तो वही आता है। तो अब आपको इन फ्यूचर कभी भी पूछा जाए कि पहली तीस विषम संख्याओं का औसत क्या होगा, तो आपका आंसर क्या होगा, तीस ही होगा। ये हमने यहाँ पे एक्सपेरिमेंट करके निकाला है। जान लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन को देखिए दोस्तों, प्रारंभिक पचास सम संख्याओं का औसत क्या होगा, यानी कि फर्स्ट फिफ्टी इवन नंबर का एवरेज हमें पूछा है। तो इस क्वेश्चन को भी हम बाय एक्सपेरिमेंट बेस पे करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं सम संख्याएं, प्रारंभिक सम संख्याएं कौन कौन सी, दो, चार, छः, आठ, दस, ये सब होती है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं एक्सपेरिमेंट में पहले दो संख्याओं का औसत निकाल के देखते हैं। तो पहले दो संख्याएं कौन कौन सी, दो और चार, तो इसका औसत कैसे निकालेंगे, इन दोनों को जोड़ देंगे और जितने ये नंबर हैं उनको हम उससे डिवाइड करेंगे। कितने नंबर हैं, संख्याएं हैं, दो संख्याएं हैं, तो दो से हमने इसको डिवाइड कर दिया, तो क्या होगा, चार और दो छः बटे दो, यानी कि कितना आएगा, तीन आएगा। क्लियर हो गया, डन है। अब हम क्या करते हैं, तीन सम संख्याओं का औसत निकाल के देखते हैं। तो तीन संख्या कौन कौन सी है, प्रारंभिक तीन, दो चार छः, तो क्या करेंगे, दो प्लस चार प्लस छः बटे कितना, तीन कर लेंगे, क्योंकि ये तीन संख्याएं हैं, ठीक है। अब इसको देखो क्या, छः और चार दस और दो बारह, बारह बटे कितना आ गया, तीन आ गया, कितना आ जाएगा, चार। यानी कि यहाँ से आपको एक क्लियर हो गया होगा, जब हमने दो प्रारंभिक दो सम संख्याएं ली तो उसका औसत हमें कितना मिला, तीन मिला। अगर हमने तीन प्रारंभिक सम संख्याओं का औसत निकाला तो हमें कितना मिला, चार मिला। तो अब आपको यहाँ से कहानी समझ आ गया होगा कि किसी भी सम संख्याओं का औसत जो है उससे एक ज़्यादा होता है, ठीक है। सम संख्या, प्रारंभिक सम संख्याओं का जो औसत है उससे एक ज़्यादा होगा। यानी कि जब हमने दो प्रारंभिक दो संख्याओं का, प्रारंभिक दो सम संख्याओं का औसत निकाला तो तीन आया, प्रारंभिक तीन सम संख्याओं का औसत निकाला तो चार आया, तो प्रारंभिक पचास सम संख्याओं का औसत क्या होगा, तो आपका आंसर हो जाएगा फिफ्टी वन। डन है, क्लियर हुआ। तो ये हमने कहाँ से निकाला, एक्सपेरिमेंट बेस पे हमने इसका आंसर निकाला है। क्लियर है दोस्तों। अब अगर आपसे पूछा जाए कि प्रारंभिक सत्तर समसंख्याओं का औसत क्या होगा? तो आपका आंसर क्या होगा? इकहत्तर होगा। क्लियर है ना? तो चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए दोस्तों, इस टाइप का क्वेश्चन बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। क्या है इसमें देखिए, एक आदमी पैदल जाता है और वापस जो है वो गाड़ी से आता है। इसमें उसे कुल छः घंटे का समय लगता है। अगर वो गाड़ी से ही जाता है और गाड़ी से ही आता है तो उसके दो घंटे की बचत होती है। यदि वह पैदल जाए और पैदल आए तो कितना समय लगेगा? इस क्वेश्चन को पहले आप खुद से Solve करिएगा दोस्तों, ठीक है। तो चलिए जान लेते हैं इस क्वेश्चन में क्या है। क्या कहा है, यदि एक आदमी पैदल जाता है और वापस वो गाड़ी से आता है, यानी कि मैंने लिख दिया इसको जाने को बोलते हैं वॉक से बोल दिया मैंने, डब्लू कर दिया यहाँ पे, ठीक है, वॉक मतलब पैदल से, और वापस वो गाड़ी से आता है, वापस कैसे आता है? बाई राइडिंग से, आर लिख दिया मैंने इसको, ठीक है, बाई राइडिंग यानी कि गाड़ी से आता है। तो उसको कितना टाइम लग रहा है? कुल छः घंटे का समय लगता है, ठीक है। अगर वो गाड़ी से ही जाता है और गाड़ी से ही आता है, अगर वो गाड़ी से ही गया, बाई राइडिंग गया और गाड़ी से ही आता है, तो उसको क्या दो घंटे का बचत होता है, यानी कि पहले उसको छः घंटे लगते थे तो अब कितने लगेंगे? चार घंटे लगेंगे ना, क्योंकि दो घंटे की बचत हो रही है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिएगा क्या पूछा है, यदि वो पैदल जाता है, यानी कि वो जाएगा भी कैसे, वॉक से, और पैदल ही आता है, आता भी कैसे है, वॉक से ही, तो उसको कितना समय लगेगा ये आपको बताना है यहाँ पे, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है कॉमन सेंस से हम इसका आंसर निकाल सकते हैं। देखिए कैसे, यहाँ पे आप देखिए, जब वो राइडिंग से जाता है यानी कि गाड़ी से जाता है और गाड़ी से आ रहा है तो चार घंटे का समय लग रहा है, यानी कि गाड़ी जो है एक साइड अगर गाड़ी जाती है, गाड़ी से आने में दो घंटे का समय लग रहा है। आप समझें, जब वो जा भी गाड़ी से रहा और आ भी रहा तो चार घंटे का लग रहा है ना, यानी कि उसको जो एक साइड जाने में कितना घंटा, दो घंटे का समय लगता है। क्लियर हो गया? तो राइडिंग में दो घंटे का समय लगता है। अब यहाँ पे आइए, पहले में क्या है, वो जाता तो वॉक से थे और आता कितने है, राइडिंग से आता है, गाड़ी से आता है। तो गाड़ी में एक साइड आने में कितना समय लगता है, तो आपने यहाँ पे देखा दो घंटे का समय लगता है। तो जब दो घंटे का समय उसको गाड़ी से आने में लगे हैं तो छः घंटे टोटल लगे, तो जाने में कितने लगे होंगे, चार घंटे लगे होंगे, कॉमन है। तो अब यहाँ पे पता चल गया कि एक साइड जब पैदल जाते तो कितना घंटे लगते हैं, चार घंटे। तो यहाँ पे क्या पूछा है, वॉक में जाते चार घंटे जाने में लगेंगे और आने में भी चार घंटे लगेंगे, क्योंकि वॉक में उसको चार घंटे का समय लगेगा। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, आठ घंटे आ जाएगा। आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। ये कॉमन सेंस का आंसर था, कॉमन सेंस से आप इसको Solve कर सकते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को।
इस क्वेश्चन को देखिएगा, ये भी बहुत बार आपको एग्जामों में देखने को मिला होगा, ठीक है। क्या है इसमें देखो, एक चिड़ियाघर में, एक चिड़ियाघर में कुछ क्या है, कुछ खरगोश हैं और कुछ क्या है, कबूतर है। कुछ खरगोश और कुछ कबूतर है एक चिड़ियाघर में। अगर बात करें उनकी सिरों की संख्या, कुल सिर जो है उनके वो कितने हैं, 200 सिर हैं उनके। और पैरों की बात करें तो 500 पैर है उनके, ठीक है। तो बताना क्या है, खरगोश कितने हैं ये हमें बताना है, ठीक है। अब मुझे एक चीज़ बताइए, खरगोश के कितने पैर होते हैं, 4 पैर। कबूतर के कितने होते हैं, 2 पैर होते हैं, ये आप सभी को पता है। सिर तो दोनों का एक एक ही होता है, ठीक है। तो यानी कि कुल सिरों की संख्या बोली है तो 200, यानी कि 200 होने इन दोनों ने, दोनों मिला के 200 ही तो होंगे, क्योंकि सिर कितने 200 है तो ये 200 ही होंगे। अब हमने क्या किया, पैरों को पता करना है। तो देखिए इसको किस सिंपल तरीके से समझेंगे। हमने क्या किया, सारे कबूतर और खरगोशों को ऐसे बिठा दिया लाइन से, ठीक है, लाइन से बिठा दिया। और हम क्या इनको पैर बांटने के लिए चल दिए। अब हम इनको पैर बांटते हैं, कितने पैर है टोटल, 500 पैर है। तो मुझे एक चीज़ बताओ, दो तो सबके पास, ये कबूतर के पास 2 पैर तो है ही है, खरगोश के पास 2 पैर भी होंगे ही होंगे, क्योंकि इसके पास तो 4 है, तो 2 तो रहेंगे रहेंगे। तो हमने क्या किया, पहले इन सबको 200 है ये टोटल, ठीक है, 200 सिर है तो 200 है ये दोनों। हमने क्या किया, सबको पहले दो दो पैर बांट देते हैं, सबको हमने दो दो पैर दे दिए, तो 200 हैं ये टोटल, सिर 200 है इनकी, तो दो दो पैर हमने सबको दे दिए, तो कितने हो गए, दो दो पैर दे दिए 200 को, तो 400 पैर तो ख़त्म हो गए, 400 पैर ख़त्म हो गए। अभी कितने पैर बचे, 500 थे, 100 पैर अभी बाकी है। अब मुझे एक चीज़ बताओ, अगर हमने दो दो पैर सबको बांट दिए तो कबूतर के तो पैर कंप्लीट हो गए ना, सबको मिल गए होंगे दो दो, वो तो उड़ गए, ठीक है। अब बच्चे किसके हैं, ये खरगोश ही तो बचे होंगे, इनको तो अभी दो दो ही पैर मिले हैं, इनको तो अभी दो दो पैर और मिलना बाकी है। तो जो ये बचे हुए हैं 100 पैर, वो किसको मिलेंगे, वो खरगोश को ही तो मिलेंगे। तो हर एक खरगोश को कितने पैर मिलेंगे, दो दो मिलेंगे, क्योंकि दो दो तो उनके पहले के ही मिल चुके हैं। तो 100 को अगर हम दो दो में बांटेंगे तो कितना बटेगा, ये 50 हो जाएगा, यानी कि खरगोशों की संख्या जो आ जाएगी वो हमारे पास 50 हो जाएगी। आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा कि कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक है। खरगोशों की संख्या आ जाएगी वो सीधा सीधा 50 हो जाएगा, ठीक है। यही कंसेप्ट आप हर एक क्वेश्चन में लगा सकते हैं जहाँ पे भी पैरों और सिरों की संख्या पूछी गई होगी। एक बार फिर से समझ लो, खरगोश के 4 पैर होते हैं, कबूतर के 2 पैर होते हैं, ठीक है। हमने क्या किया, इन सबको बैठा दिया, तो टोटल सिर तो 200 है ना, तो सिर तो दोनों मिला के 200 है। तो हमने क्या किया, पहले सबको दो दो पैर दे दिए, दो दो पैर दिए दिए 200 लोगों को, तो 200 थे ना टोटल, तो 400 पैर तो खत्म हो गए।
तो दो दो पैर तो इनको तो दो ही मिलने थे, ये तो मिल गए इनको, ये तो उड़ गए क्योंकि इनको दो ही मिलने, दो ही पैर हैं इनके पास। अब जो बचे हैं सौ पैर अभी बाकी हैं, वो सौ पैर किसको दिए जाएंगे ये देखो ना, वो तो खरगोश को ही मिलेंगे। क्यों? क्योंकि इनको अभी तो हमने सिर्फ दो दो पैर दिए हैं, इनको तो चार चार मिलने चाहिए थे। तो कितने ऐसे खरगोश हैं जिनको दो दो पैर मिलने हैं? तो सौ पैर बचे हैं तो दो दो बांटेंगे इन सबको तो पचास ही तो बांट पाएंगे, यानी कि पचास खरगोश ही हो पाएंगे। तो खरगोशों की संख्या हमारी पचास निकल गई। अब हम इसको अगर देखना चाहे करेक्ट आंसर है या नहीं, देखो पचास खरगोश हैं तो पचास खरगोश यानी कि एक खरगोश के पास चार पैर हैं, तो पचास की इंटू चार से करेंगे तो दो सौ पैर निकल गए, ठीक है। और अगर हम बात करेंगे उनकी कि डेढ़ सौ क्या आ जाएंगे, डेढ़ सौ कबूतर हो जाएंगे, क्योंकि जब पचास खरगोश है तो कबूतरों की संख्या डेढ़ सौ हो जाएगी, और डेढ़ सौ के पास कितने दो दो पैर हैं तो कितने हो जाएंगे, तीन सौ पैर ही हो जाएंगे, दो सौ यानी कि पाँच सौ पैर हो गए। क्लियर है ना? इस तरीके से हम इस टाइप के क्वेश्चन को आसानी से कर सकते हैं। एक और क्वेश्चन को देखते हैं, इसको जो है हम ट्रिक बेस पे इस क्वेश्चन को Solve करेंगे, ठीक है। ट्रिक यानी कि सॉरी फॉर that, इसको हम जो है ऑप्शन बेस पे Solve करने वाले हैं, ठीक है। ऑप्शन से हम कैसे कर सकते हैं, क्या पूछा है देखो, एक थैले में जो है पचास सिक्के हैं जो कि पिचहत्तर रुपये हैं, पचास सिक्के हैं टोटल, पिचहत्तर रुपये होते हैं वो टोटल। इनमें से हमने क्या है, कुछ जो है एक रुपये के हैं और कुछ दो रुपये के सिक्के हैं, तो कितने सिक्के हैं टोटल ये हमें बताने हैं, ठीक है। ऑप्शन उन्होंने क्या दिए रखे हैं, ये दे रखे तीस और बीस, ये एक रुपये वाले हैं, ये दो रुपये वाले हैं, ठीक है, ये बोल रहा है। या एक रुपये के कितने बीस सिक्के हैं और दो रुपये के तीस सिक्के हैं, या एक रुपये के पच्चीस सिक्के हैं और दो रुपये के पच्चीस सिक्के हैं, या फिर एक रुपये के चालीस सिक्के हैं और दो रुपये के बीस सिक्के हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो पहले क्या ध्यान से देखो कितने सिक्के हैं टोटल, पचास सिक्के हैं, और रुपये कितने होने चाहिए, पिचहत्तर होने चाहिए। तो अब आपको बताना है एक रुपये के कितने सिक्के और दो रुपये के कितने। अब आप यहाँ पे ऑप्शन पे आइए, सिक्के टोटल पचास है तो देख लेते हैं तीस सिक्के एक एक रुपये के, बीस सिक्के यानी कि पचास तो ठीक है भाई ये हो रहे हैं, ये भी बीस रुपये, बीस सिक्के एक रुपये वाले हैं, तीस ये भी पचास हो रहे हैं, पच्चीस पच्चीस ये भी पचास हो रहे हैं, ये चालीस सिक्के एक रुपये वाले, बीस सिक्के ये तो साठ हो रहे हैं, ये तो सीधे सीधे गलत हो गया क्योंकि सिक्के तो पचास ही है, तो एक ऑप्शन आपका गया, ठीक है। अब आपको दूसरा ऑप्शन देखिए, पिचहत्तर रुपये आपको बनाने हैं, तो इनमें से एक रुपये वाले दो रुपये, अगर आप एक रुपये के तीस रखते हैं तो ठीक है तीस रुपये तो ये हो गए, और अगर दो रुपये के बीस सिक्के हैं तो बीस दूनी चालीस रुपये, ये तो सत्तर रुपये हो रहे हैं ना टोटल, तो ये भी गया, ठीक है, रुपये पिचहत्तर होने चाहिए। इसको देखते हैं, एक रुपये के बीस सिक्के हैं तो बीस रुपये ये हो गए, और दो रुपये के तीस सिक्के हैं तो तीस दूनी साठ रुपये ये हो गए, ये तो अस्सी हो रहे हैं टोटल, यानी कि ये भी गलत हो गया। अब बचा क्या है, बचा तो यही बचा है ऑप्शन नंबर, यही बचा है, सी वाला बचा है। पच्चीस जो है एक रुपये के होंगे तो बता देते, अगर पच्चीस सिक्के एक रुपये के हैं तो हमने लिख दिया यहाँ पे पच्चीस, और दो रुपये के भी पच्चीस सिक्के हैं तो पच्चीस दूना पचास, तो इन दोनों को जोड़ देते हैं तो पिचहत्तर हमारा आंसर आ जाता है। इस तरीके से जो हम यहाँ पे बाई ऑप्शन से भी आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आशा करता हूँ आपको जो है ये जो तरीके मैं यहाँ पे बता रहा हूँ ये आपको समझ आए होंगे। ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो रहा है इसलिए मैं इस वीडियो में इतना ही बताने वाला हूँ। और इसके अलावा उत्तराखंड डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम 2020 जो आप लोग देने वाले हैं, आप लोग अगर चाहते हैं कि डीएलएड का कंप्लीट मैथ का जो सिलेबस है, सिर्फ मैथ की बात कर रहा हूँ क्योंकि टीचिंग एप्टीट्यूड और जनरल नॉलेज और रीजनिंग के मैं बहुत सारे वीडियो जो है मेरे यूट्यूब के चैनल में आप देख सकते हैं। तो अब बचता है मैथ के मैंने ज़्यादा वीडियो नहीं बताए हैं, तो आप लोगों को मैथ में बहुत सारी दिक्कतें हैं, तो उसको देखते हुए मैंने सोचा है कि डीएलएड का जो मैथ का सिलेबस है ना, सारे चैप्टर को हम कम्प्लीटली यहाँ पे कवर करेंगे, ऐसा मैंने सोचा है। तो अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ मैथ की क्लास हम कंटिन्यू करें जिसमें हम मैथ के पूरे चैप्टर को डिटेल से पढ़ेंगे, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आते हैं तो ही मैं इसके बारे में सोचूंगा, ठीक है। तो वो डिपेंड करेगा आप लोगों पे। तो मुझे बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा, हेल्पफुल लगा या नहीं। अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। Thanks for watching and thank you.